तो आप मिलाते हैं janntvillage से जो हमारे पे आए हुए हैं राहुल जी, तो उनसे मिलाते हैं। तो राहुल भैया, स्वागत है आपका हमारे चैनल pahadi jeevan में। तो सबसे पहले आपको नमस्कार, और आप यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, कैसा लग रहा है?
नमस्कार जी। जी।
हे गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, की हालचाल। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। मैं भूपेंद्र सिंह पहाड़ों से एक और नए और फ्रेश ब्लॉग में स्वागत करता हूँ आपका। तो करीब सुबह के नौ बजने वाले हैं, मैं भी आज रेडी हो चुका हूँ। हम जा रहे हैं किसी इंपॉर्टेंट काम से, वो आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा। बाकी जो मौसम बना हुआ है दोस्तों, एक बार नज़ारे दिखाता हूँ आपको सुबह सुबह के। मौसम की बात करें, कुछ इस प्रकार का मौसम बना हुआ है। सुबह भी बारिश हुई है, अभी भी बारिश के आसार बन रहे हैं और हल्की बूंदाबांदी हो रही है। तो फ्रेंड, ब्लॉग शुरू करते हैं, अपना दिन शुरू करते हैं। चैनल में पहली बार विजिट किए हैं और ऐसे ही ब्लॉग आप लोगों को पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग और देखते हैं आज दिन भर क्या क्या हो सकता है। तो फाइनली हम लोग पहुंचने वाले हैं मार्केट में। आगे से अमित भाई भी चल रहे हैं, सामने हमारी Kasiyalekh मार्केट, और नज़ारे देख लीजिए यहाँ से भी। आज भी पूरा आसमान भरा पड़ा है बादलों से, कोहरा भी है घाटियों पे, किसी किसी समय बारिश भी हो रही है। सावन का महीना भी है और मौसम भी काफ़ी मस्त हो चला है पहाड़ों पे। तो पहुंच जाता हूँ मार्केट पे, फिर आगे आपसे बातें करता हूँ। तो फ्रेंड, Kasiyalekh से निकलने के बाद अभी हम लोग पहुँचे हैं मजेड़ा गांव पे और एक खूबसूरत लोकेशन पे आया हुआ हूँ। और कुछ और इम्पोर्टेंट आप लोगों के लिए है, एक यूट्यूब चैनल है janntvillage, तो उससे उनके जो ऑनर हैं वो लोग हमसे मिलने आए हैं। तो कुछ रीज़न भी है, वो भी आपको समझाता हूँ, और कहाँ पे आए हैं, क्या लोकेशन है, किस चीज़ के लिए आए हैं, वो सब आपके साथ शेयर करता हूँ। तो लोकेशन तो कुछ इस प्रकार की है मजेड़ा गाँव से। आसपास के नज़ारे इस प्रकार आ रहे हैं, नज़ारे काफ़ी खूबसूरत हैं और आसपास के नज़ारे देखिए काफ़ी मस्त आ रहे हैं। जो लैंड है, लैंड में छोटे-छोटे फूल खिले हुए हैं, तो काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं ये पूरा प्रोजेक्ट है, ये लैंड है पूरी जो हमने डेवलप करनी है, और पास में जो छोटा सा घर है इसको भी हमने रिस्टोर करना है। तो यही हम यहाँ पे समझने के लिए आए हुए हैं। साथ में janntvillage से हमारे राहुल जी भी हमारे साथ हैं, इनका भी गढ़वाल रीजन में अपना कार्य है, कुछ प्रोजेक्ट उनके यहाँ भी चल रहे हैं और सोच रहे हैं कुछ प्रोजेक्ट यहाँ भी स्टार्ट करें, इसलिए हमसे मिले और हमारे द्वारा ही इस खूबसूरत लैंड को ठीक करने वाले हैं, डेवलप करने वाले हैं। और कैसा रहता है इनसे एक्सपीरियंस वो तो पता चलेगा धीरे-धीरे काम करते हुए। बाकी नज़ारे देखिए यहाँ से कितने औसम आ रहे हैं। तो मैं पहुँच गया हूँ घर के पास में, और पुराना घर है ये, पुश्तैनी घर, तो इसको भी रिस्टोर करना है। तो यही चीज़ें समझनी है, कैसे रिस्टोर होगा, कैसे इस पर कार्य होगा। तो आप मिलाते हैं janntvillage से जो हमारे पे आए हुए हैं राहुल जी, तो उनसे मिलाते हैं। तो राहुल भैया, स्वागत है आपका हमारे चैनल pahadi jeevan में। तो सबसे पहले आपको नमस्कार, और आप यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, कैसा लग रहा है और जो हमारी डील फाइनलाइज हो रही है तो उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे आप?
नमस्कार जी। जी।
आ, सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ, मेरी एक जो साइट है वो आप लोगों को पता ही है, एक लैंसडाउन में मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ अपना।
हाँ जी, हाँ जी।
तो जो मेरा नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो Mukteswar में आने वाला है। तो भूपेंद्र जी हैं जो मैं इनसे काफ़ी लंबे टाइम से संपर्क में हूँ। पहले ये यहाँ पे रिटेंशन वॉल बनाते थे, कुछ पिलर्स का काम करते थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मेरे नज़रों के सामने ये बहुत नीचे लेवल से काफ़ी ऊपर तक आ चुके हैं, जिसमें अब ये पूरा ठेका लेते हैं कंस्ट्रक्शन का। तो मैं इनको अपनी जो मुक, Mukteswar वाली साइट है यहाँ पे लेके आऊँ, जिसमें मैं इनसे अपना कंस्ट्रक्शन का काम करवाना है, रोड बनवानी है। और जैसे कि आप पीछे एक घर देख रहे हैं, काफ़ी पुराना घर है पहाड़ों का। तो मेरा जो प्लान है इस घर को ऐसे ही रहने देना है और इसको थोड़ा सा रिस्टोर करवा के मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे भी हम अपना रह सकें आके।
तो ये इनका प्लान है, इन्होंने यहाँ पे एक लैंड फाइनलाइज कर रहे हैं और उसको डेवलप करना चाह रहे हैं। साथ में एक पुराना घर है जिसको भी रिस्टोर करना चाह रहे हैं कि कैसे यहाँ पर हम इसको कर सकते हैं, क्योंकि हमारी ये पुरानी धरोहरें हैं जिसको हम ख़राब नहीं करना चाहते हैं। बस इसको थोड़ा डेवलप करके कुछ लोगों को यहाँ पर रोज़गार मिल जाएगा, साथ में ये अपना जो यहाँ पर करना चाह रहे हैं इनका काम हो जाएगा। तो इस सिलसिले में हमारी यहाँ पर आज मीटिंग हुई है। तो भैया जी और बताइए। और
भूपेंद्र जी जो है, मैंने इनकी काफ़ी सारी साइट्स देखी हैं जो इन्होंने कंस्ट्रक्शन किया है, धीरे धीरे ये कॉटेजेस बनाने का भी काम स्टार्ट कर चुके हैं। तो मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगा, काफ़ी लुक्रेटिव लगा कि काफ़ी यंग हैं और काम भी बहुत मतलब काफ़ी मोटिवेशन से यहाँ पे काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि मेरा जो ये प्रोजेक्ट है अपकमिंग, इसमें यही सारा डेवलपमेंट का काम करे, जैसे रिटेंशन वॉल हो गई, रोड का बनाना, कंस्ट्रक्शन करना, ए टू जेड सारा काम यही करेंगे।
तो यही सब था और भैया जी से मिलकर भी काफ़ी खुशी हुई। अब हम आपको दिखाते हैं पुराना घर, तो अभी किस हालत में है, जब जब हम इसको रिस्टोर करेंगे फिर ये कैसा लगेगा हम अनुमान लगाते हैं और आपको भी घर दिखाते हैं किस हालत में अभी घर है।
आइए भूपेंद्र
तो आइए सर। तो काफ़ी पुराना घर है, करीब सौ साल लगभग हो गए होंगे इस घर को। और हालत देख सकते हैं आप, अंदर चल रहे हैं हम लोग। तो अंदर से देखने में कुछ इस प्रकार की अभी इसकी हालत हो रही है। भैया लोगों का प्लान है कि इसको पूरा मेंटेन करके रिस्टोर करके इसको एक अच्छा लुक दें। और पुराना घर ये बता ही रहे हैं कि पुराने घर में हमें रहने का वो है, हम चाहते हैं, तो ये इनके लिए हम देखते हैं कैसे ये काम हो सकता है।
जी।
अभी आपको घर दिखाते हैं चारों तरफ से घर की हालत कैसी है, कैसे इस पर काम करेंगे। अभी फ्रंट साइड से दिखाते हैं आपको। तो फ्रेंड घर की हालत फ्रंट से देखने में कुछ इस प्रकार की है, काफ़ी पुराना है और काफ़ी समय से छोड़ा हुआ है, तब जाके हालत इसकी ऐसी हो गई है। मैं अंदर भी चलता हूँ, अंदर चल के भी दिखाता हूँ जो ग्राउंड फ्लोर है इसका।
सड़क वड़क बन जाएगी भाई?
तो घर की हालत कुछ ऐसी है।
और इस तरफ से देखिए, इस तरफ से भी पूरा खंडर हो चुका है, झाड़ियाँ हो चुकी हैं यहाँ पे। तो सब कुछ हमें यहाँ पे साफ़ करना होगा अच्छी तरह से, इसको पूरा क्लीन करके बाद में इसका, इसको रिस्टोर करेंगे। और जो हमारी पुरानी धरोहरें हैं, पुरानी हमारी पुश्तैनी घर हैं, तो इनको भी, इनका यही मानना है राहुल जी का, तो इनको ठीक करके इसको उपयोग में लाया जाए। तो अच्छी सोच इनकी है और यह, ये हमसे मिले और हमारे थ्रू ये काम करवाना चाह रहे हैं, तो हमारे लिए भी गर्व की बात है। तो देखते हैं कैसा रहेगा। बाकी लैंड तो आप देख ही रहे होंगे जो इसके साथ में है, काफ़ी अच्छी लैंड है, चौड़े चौड़े स्टेप और अच्छी लोकेशन पे है। कसिया लेक के पास में है मजेड़ा गांव, तो उसी में है ये लैंड। लोकेशन भी अच्छी है, लैंड भी अच्छी है, बस ये है कि आप इसको डेवलप करना है और इस पर कार्य करना है। तो फ्रेंड कैसा लगा आपको ये सब जानकर? I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो अब हमारी है वापस ही कसिया लेक चलने की, तो चलते हैं कसिया लेक मार्केट की तरफ और इन लोगों को भी जाना है अपने घर की तरफ। सामने वाले रोड से जाना है हमने, रोड से काफ़ी ऊपर आए हुए हैं, तो यही प्लान है कि रोड भी इस प्लॉट में कैसे आएगी। तो फ़िलहाल तो अभी कच्ची सड़क है, तो धीरे धीरे सड़क भी ओके हो जाएगी और यहाँ पर अगर डेवलपमेंट शुरू हुआ तो यहाँ पर लगेगा भी काफ़ी अच्छा। सबसे मस्त तो ये फूल लग रहे हैं। तो ये देखिए, ये है रोड, ऊपर पास में स्कूल भी है। तो इसी रोड से आप चलते हैं कसिया लेक मार्केट की तरफ। और ऊपर जो गांव देख रहे हैं मजेड़ा गांव है, लोगों के घर बने हैं, आसपास में कॉटेजेस हैं और इस तरफ को आ जाता है आपका परवड़ा गांव। तो अच्छी लोकेशन पर भी है ये जगह। तो फ़िलहाल तो हम रोड पे जा रहे हैं और फ़िलहाल अभी है पगडंडी वाला रास्ता। आसपास देखिए पुराने रास्ते हैं। अब हमें ये है ऊपर आने के लिए अपना रास्ता भी बनाना है, देखते हैं रोड बनती है या फिर कैसा रास्ता बनता है। ये सब चीज़ें हैं, बहुत से यहाँ पर काम हैं। और राहुल भैया से मिलके भी काफ़ी अच्छा लगा। तो नीचे है रोड, देखिए अभी कच्ची सड़क है। तो फ़िलहाल लैंड भी देख ली और समझ भी लिया कार्य को, क्या कार्य करना है। अब मेन चीज़ ये कैसे कार्य होगा, कैसे जगह डेवलप होगी ताकि जगह भी कम कटे और जगह की खूबसूरती भी बनी रहे, ये सब चीज़ें हम प्लान करेंगे। तो चलते हैं रोड पे, रोड पे तो पहुंच ही गया हूँ और चलेंगे कसिया लेक मार्केट की तरफ को।
तो दोस्तों अब हम यहाँ से चल रहे हैं घर की तरफ और सामने की तरफ देखिए रोड से ऊपर को लगी लैंड है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, और ऊपर देखिए पुराना घर, वहाँ तक की ये लैंड है। तो अभी समय हो रहा है शाम के पाँच बजे और अभी मौसम आप देखिए थोड़ा सा खुला हुआ मौसम है। सुबह के समय और दिन के समय तो बारिश ही हो रही थी, शाम को थोड़े नज़ारे अच्छे दिख रहे हैं।
फ्रेंड फाइनली पहाड़ों में आज के दिन की भी शाम हो चली है और इसी ढलती हुई शाम के साथ ही आपसे लेते हैं आज के ब्लॉग में विदा। आपको मिलेंगे कल नई ब्लॉग में। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों कल नई ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।